नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका दोस्त VipulKaushikk आपका स्वागत करता हूं आपके ही YouTube channel stock market today by Vipul Kaushik में। दोस्तों, इस चैनल पे हम बहुत सारी जानकारी ऐसी लेके आते हैं जो लोगों को नॉर्मली नहीं मिल पाती हैं। तो मेरी कोशिश रहती है कि आप तक वो सब चीज़ें पहुंचाऊं जो आपको बहुत ज़रूरी है, वो इन्फॉर्मेशन आप तक मिलनी चाहिए। आपका प्यार मिलता है, बहुत बहुत शुक्रिया। और चैनल को आपने सब्सक्राइब किया उसके लिए thank you. अगर आपने अभी तक नहीं किया, अगर आप नए लिसनर या नए व्यूअर हैं इस चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन को प्रेस रखिएगा ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको मिल सके और कोई भी नॉलेजेबल वीडियो आपके हाथ से ना छूटे। दोस्तों, 23 अप्रैल को एक वीडियो बनाया था हमने और जिसका लिंक आई बटन में इस पे आ रहा है, जो reliance की हमने स्टडी की थी और वहां पे हमने एक अनुमान लगाया था कि reliance हो सकता है आने वाले टाइम में 1700 को पार कर जाए। उस वीडियो को जरूर देखिएगा, उसका लिंक आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। फिलहाल चर्चा का विषय ये है कि reliance industries ने पिछले एक महीने में ताबड़तोड़ डीलें की हैं, ताबड़तोड़। और ताबड़तोड़ डीलों में ये निकल के आया कि reliance industries एकदम नेट debt free हो गया है। ये न्यूज चल रही है। तो हमें ये देखना है कि क्या reliance industries वाकई नेट debt free हो गया है। नेट debt free की बात कर रहा हूं मैं। मुकेश अंबानी के यहाँ से भी reliance industries के यहाँ से एक स्टेटमेंट आई है इन दिनों में कि हाँ, reliance industries कंपनी एक debt free कंपनी हो गई है और उन्होंने कहा था कि हम 2021 से पहले पहले इसको कर देंगे। बहुत ज़बरदस्त डील्स हुई हैं, अब देखना पड़ेगा कि ये हुआ है कि नहीं हुआ है। reliance industries कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बीच में हर दिन एक नया रिकॉर्ड बनाता हुआ दिख रहा है, लेकिन 19 जून को reliance ने एक ऐसा अनाउंसमेंट कर दिया जिसकी वजह से सिर्फ उसका शेयर ही नहीं, पूरा शेयर मार्केट काफी ऊपर आ गया। ये अनाउंसमेंट था debt free होने का। reliance ने मार्च 2020 में 1.61 ट्रिलियन मतलब 21 बिलियन डॉलर का नेट डेट रिपोर्ट किया था। आज 21 जून मतलब 3 महीने से भी कम टाइम में reliance ने पूरा डेट के बराबर पैसा रेज कर दिया है। स्टेक सेल किया, राइट इश्यूज के जरिए पैसा इकट्ठा किया। ये एक इंडियन कंपनी के लिए बहुत ही बड़ी बात है। इसी के साथ आज reliance 150 बिलियन डॉलर की कंपनी बन गई है, जो एक प्राउड फील वाली बात है एज ए इंडियन। reliance के इस अचीवमेंट से मार्केट में काफी जबरदस्त पॉजिटिव रिएक्शन देखने को मिला। सेंसेक्स साढ़े पांच सौ पॉइंट के आसपास भागा। reliance industries का शेयर साढ़े छह परसेंट के आसपास सत्रह सौ तिरसठ का हाई लगाया, 1763 तक का हाई लगा दिया। निफ्टी ने भी 10,250 का मार्क टच किया। टॉप गेनर्स में सेकंड और थर्ड पॉइंट में बजाज फाइनेंस, पावर ग्रिड ये सब रहे। आज के वॉल्यूम टॉपर्स थे Bajaj finance, Reliance industry, State Bank of India, HDFC bank, IndusInd bank. Reliance का debt free होने का पूरा डिटेल जानने के लिए इस वीडियो को प्लीज एंड तक जरूर देखें, स्किप ना करें। बहुत छोटा सा वीडियो होने वाला है।
और दोस्तों, अगर आपने अभी तक स्टॉक मार्केट में अकाउंट नहीं खोला है, स्टॉक मार्केट में अगर आप ये नए हैं, शुरुआत करना चाहते हैं, तो प्लीज इंडिया की number one company Angel Broking, जिसका लिंक इस डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, इसको क्लिक करके आप अपना अकाउंट खोल सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग की शुरुआत कर सकते हैं। reliance के सारे के सारे डील्स को एक नजर में देख लेते हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको जरूर कहूंगा कि बार-बार आई बटन में एक वीडियो आ रहा था जो जिसका लिंक आपको दिया है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी वो लिंक मिल जाएगा, प्लीज जरूर देखिएगा। 23 अप्रैल का वो वीडियो है हमारा और उसमें हमने डिस्कशन किया था कि reliance industries अगर 1363 से ऊपर क्लोज होने में कामयाब हुआ और, और डीलें आई। पहली डील थी फेसबुक की और उस फेसबुक के डील पे हमें लग रहा था और कोई डील नहीं आने वाली है, पर अगर कोई डील्स आती हैं तो ये 1700 को पार कर सकता है। और आज ऐसा ही हुआ है, लगातार डील पे डील, डील पे डील, डील पे डील। एक बार हमने 1200, 1250 पे प्रॉफिट बुक किया था इसका, क्योंकि वहां पे सिचुएशंस वैसी बन गई थी कि अब यहाँ से एक बार के लिए एक तरफ होना चाहिए। बट reliance industries ने कमाल दिखाया, बहुत सारी डील्स की हैं, जबरदस्त डील्स की हैं। और यहाँ पे 1224 के आसपास का हाई बनाने के बाद 1143 का एक बार लो बनाया था, पर उसके बाद reliance industries रुका नहीं। मुकेश अंबानी है बाजार का शेयर, बाजार को चलाने वाला आदमी, और बाजार को लेके चला गया और साथ में reliance industries को भी 1788 तक का हाई लगा दिया। एक नजर डालते हैं दोस्तों reliance industries की इन डील्स के बारे में जो अभी उन्होंने इस महीने में की हैं। चलिए, ये आपके लिए कुछ मैंने नोट करके रखी हैं। देखते हैं, फेसबुक की डील आई थी 22 अप्रैल को, 9.9% स्टेक बेचा था 43,573 करोड़ का। सिल्वर लेक की डील आई मई थर्ड को, 5,655 करोड़ की डील हुई। विस्टा इक्विटी पार्टनर्स के साथ 8 मई को हुई। देखिए 22 मई अप्रैल के बाद में 3 मई, 8 मई, फिर जनरल एटलांटिक के साथ में 17 मई को 6,500 करोड़ के आसपास की डील, केकेआर के साथ 22 मई को। देखिए कितना जबरदस्त, मुकेश अंबानी ऐसा लग रहा था कि इस धुन में है कि कंपनी को पूरा आज ही debt free कर देंगे। 22 मई को उन्होंने केकेआर के साथ डील की जिसमें उन्होंने 2.32% स्टेक बेचा ग्यारह हजार तीन सौ सड़सठ, eleven thousand three sixty seven crore का।
मुबादला के साथ।
जून 5 को डील हुई है, 1.85% स्टेक बेचा जियो प्लेटफॉर्म्स में 9,093 करोड़ का। Silver Lake Partners and co investor के साथ में जो डील हुई वो अलग से 4,546 करोड़ की। अबू धाबी इन्वेस्टमेंट ने पांच हजार छह सौ तिरासी, five thousand six hundred eighty three crore लगाए। टीपीजी ने थर्टींथ जून को पॉइंट नाइन थ्री एक परसेंट के आसपास का स्टेक लिया 4,546 करोड़ का। एंड एल कैटरटन ने जून 13 को पॉइंट थ्री नाइन परसेंट का स्टेक जियो प्लेटफॉर्म्स में लिया 1894 करोड़ का। दोस्तों कमाल की जर्नी रही है, इतना शायद ही इंडियन इतिहास में किसी कंपनी ने इतना जबरदस्त स्टेक सेल किया होगा। एकमात्र reliance ऐसी कंपनी रही है जहां पूरा बाजार गिर रहा था, पूरे बाजार में हाहाकार मची हुई थी, पूरे बाजार में पैनिक मचा हुआ था, वहीं reliance industries अपनी धुन का पक्का। मुकेश अंबानी जबरदस्त इंसान, जबरदस्त एक इंडस्ट्रियलिस्ट है और हमें प्राउड है कि मुकेश अंबानी जैसे बिजनेसमैन हमारी कंट्री में हैं जो पूरे वर्ल्ड में छाए हुए हैं। कमाल है, hats off to Mukesh Ambani ji. और यहाँ पे एक और चीज है दोस्तों, समझने वाली बात है, ये स्क्रीन को समझने से पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि हो क्या रहा है।
इन डील्स का जो टोटल वैल्यूएशन है, ये जितनी डील्स हमने बात की, टोटल वैल्यूएशन है 15.2 बिलियन का। जो बाकी सेवन डॉलर बिलियन है जो debt free होने के लिए जरूरत है, वो reliance के राइट्स इशू के जरिए रेज किया जाएगा, जो 1.6 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब किया गया है, ओवर सब्सक्राइब। इसको छोड़ के कुछ और टेक्निकल इश्यूज हैं जो इन्वेस्टर्स के लिए जानना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जैसे राइट्स इश्यू से रेज किया गया सारा पैसा इस साल reliance के पास नहीं आएगा, इसको आने में फाइनेंशियल ईयर 2021 तक लगेगा, जिसका मतलब है कि reliance टेक्निकली अभी पूरा debt free नहीं हुआ है, लेकिन debt free होने के रास्ते पे है। ये तो कह सकते हैं कि reliance वर्चुअली debt free हुआ है। हालांकि ऐसा कोई टर्म अकाउंटिंग में, टर्मिनोलॉजी में नहीं आता कि वर्चुअली debt free, एक्चुअल में debt free होना चाहिए। एक और पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है, reliance के नेट डेट को लेकर काफी सारी रेटिंग कंपनीज का अलग-अलग आंकड़ा आया है। दुनिया के टॉप एनालिस्ट फर्म्स जैसे Nomura, Bernstein, Kotak Securities, Goldman Sachs, Bernstein Research ने reliance के नेट डेट वैल्यू को 2.1 डॉलर से लेकर 2.6 डॉलर ट्रिलियन के बीच में रखा है। ये नंबर reliance के ऑफिशियल नंबर 1.61 ट्रिलियन डॉलर से काफी ज्यादा है। इनके खाते के मुताबिक ज्यादा डेट का रीजन है number one deferred spectrum liabilities, number two capex creditors, number three debt transfer to the fibre investment trust. ये तीन फैक्टर रिस्पॉन्सिबल है दोस्तों हायर डेट के लिए। लेकिन क्या इसका मतलब ऐसा निकाला जा सकता है कि reliance industries ने एग्जैक्टली सच नहीं कहा है? क्या इन्वेस्टर्स को वरीड होना चाहिए? मेरे हिसाब से ये डेट कैलकुलेट करने का अलग-अलग फॉर्मूला यूज करने का रिजल्ट है। इसमें कोई सही गलत ऐसा नहीं कहा जा सकता। इतना ज्यादा फंड रेज करना एक बहुत बड़ी बात है। डेढ़ सौ बिलियन डॉलर इंडियन कंपनी का दर्जा पाने की बात बहुत बहुत शानदार है, काबिल तारीफ है। ऊपर से सऊदी के अरामको को मत भूलिएगा, सऊदी के अरामको ने 15 बिलियन डॉलर का अरामको डील कंप्लीट हो गया तो reliance के लिए बहुत ही बड़ी खबर होगी। और अगर reliance अपने फाइबर नेटवर्क के लिए कोई स्पॉन्सर ढूंढ पाता है तो वो भी एक तरीके से बहुत ही बड़ी कामयाबी होगी। और फिर reliance एनालिस्ट फर्म्स के हिसाब से भी debt free हो जाएगा। एक और मैटर है जो थोड़ा इंटरेस्टिंग है। reliance की स्ट्रेटजी है कि हायर डेट हाई कैश, तो क्या ऐसा पॉसिबल है कि फंड रेजिंग के बाद reliance पूरा डेट नहीं पे करेगी? हो सकता है कि reliance कैश रजिस्टर्स को भर के रखे और डेट को भी थोड़ा कम रखे, लेकिन इससे क्या उनके शेयर्स पे और मार्केट पे नेगेटिव इंपैक्ट होगा? क्या सेफ खेलेगी reliance industries? क्योंकि कोविड नाइनटीन की वजह से अनसर्टेनिटी काफी ज्यादा है। क्या reliance इसी अनसर्टेनिटी की मार से बचने के लिए कोई तैयारी करने में लगी हुई है? ये सारी न्यूज आपको हम देते रहेंगे। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और पसंद आए तो लाइक कमेंट जरूर कीजिएगा। नहीं भी पसंद आए तो भी कमेंट कीजिएगा, सुधारने की बहुत कोशिश करेंगे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ reliance का ये पूरा आकलन आपको अच्छा लगा होगा। You would have gain some knowledge और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपके लिए लेके आता रहूंगा। Thank you so much for watching this video. और अभी तक प्लीज सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, अपने फ्रेंड्स में सोशल मीडिया पे इसको शेयर कीजिए ताकि everybody can gain such kind of knowledge on time. Thank you so much, take care, जय हिंद।